हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि बढ़िया होंगे। और चलिए आज हम बढ़ते हैं Profit and Loss के तीसरे क्लास में। पहले क्लास में हमने आपको थ्योरी पढ़ाया था, दूसरे क्लास में हमने क्वेश्चन नंबर एक से दस तक किया था और आज हम ग्यारह से आगे बढ़ेंगे। तो ग्यारह से लेंगे और देखते हैं ग्यारह नंबर सवाल को। कहता है कि कोई दुकानदार चौदह सौ पचास रुपया प्रति कुर्सी के दर से, यहां पर कुर्सी है, कुर्सी के दर से दस कुर्सियां खरीदता है और भाड़े पर छह सौ रुपया खर्च करता है। दस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए उसे प्रत्येक कुर्सी को कितनी कीमत पर बेचना चाहिए? मतलब एक कुर्सी कितने में बेचेगा? खरीदा है चौदह सौ पचास में और दस कुर्सी पर भाड़ा लग गया छह सौ रुपया। ये चौदह सौ पचास रुपया में एक कुर्सी खरीदा गया। सोचिए, दस कुर्सी का भाड़ा लग गया है छह सौ, तो एक कुर्सी का भाड़ा साठ रुपया, छह सौ में दस से भाग दिए, यानी चौदह सौ पचास और साठ, पंद्रह सौ दस। यानी कि टोटल जो खरीद रेट पड़ गया ना, ये पंद्रह सौ दस रुपया हो गया। इसको लागत मूल्य कहते हैं हम, और लागत मूल्य एक प्रकार का क्रय मूल्य ही होता है दोस्तों। जबकि कोई भी वस्तु का क्रय मूल्य होता है सौ परसेंट, तो सौ परसेंट का मतलब हुआ पंद्रह सौ दस। आप चाहते हैं कि हम इसको दस प्रतिशत लाभ पर बेचे तो विक्रय मूल्य क्या होगा? अगर आप दस प्रतिशत लाभ पर बेचना चाहते हैं तो एक सौ दस प्रतिशत का मान निकालना पड़ेगा आपको। तो एक सौ दस प्रतिशत का मान क्या हो जाएगा? तो ये पंद्रह सौ दस बट्टा में कितना एक सौ, और ये हो जाएगा एक सौ दस, एक सौ दस परसेंट का मान। जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, अब कर देंगे गुना तो आ जाएगा सोलह सौ इकसठ रुपया। सोलह सौ इकसठ गुना करने पर हो जाएगा लास्ट में एक एक कम एक, यही तो ऑप्शन ही है, ऑप्शन ए। आ जाइए, लास्ट में एक आने वाला सिर्फ एक ऑप्शन है। अगला सवाल को देखते हैं दोस्तों। बारह नंबर प्रश्न है, एक पेन को छब्बीस रुपए में बेचने पर एक व्यक्ति को पेन के क्रय मूल्य के एक चौदहवें भाग के बराबर हानि होती है, पेन का क्रय मूल्य ज्ञात करिए। एक बट्टा चौदहवां भाग हानि हुआ, क्रय मूल्य का एक बट्टा चौदहवां भाग हानि, इसका मतलब समझे कि हानि एक हुआ है और क्रय मूल्य का एक बट्टा चौदह, तो ये क्रय मूल्य हुआ जी, ये क्रय मूल्य हुआ, तो क्रय मूल्य चौदह, उस पर हानि एक। आप ही बताइए, कोई भी वस्तु का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य आपको पता है चौदह, उसके बाद अगर इसको मैं रेशियो में लिख दूं, हानि है आपको एक, तो विक्रय मूल्य क्या रहा होगा, उस वस्तु का विक्रय मूल्य क्या रहा होगा? सोचिए जरा, जरा दिमाग लगाइए कि चौदह रुपया में खरीदे आ एक के हानि कब होगा? जब कोई सामान बेचिएगा। खाली खरीद लेने से थोड़े लाभ हानि होता है। लाभ हानि, हानि कब होगा? जब हम कम में ज्यादा में हम खरीद क्या कम में बेच देंगे तो हानि हो जाएगा। तो क्रय मूल्य चौदह कितना में बेचे कि हानि एक हो जाएगा, तो भैया जी तेरह में बेचेंगे। चौदह के समान तेरह में बेच देंगे, हानि हो जाएगा एक का। और विक्रय मूल्य अब तेरह हो गया, जबकि विक्रय मूल्य है छब्बीस रुपया। तो यहां कह सकते हैं कि विक्रय मूल्य तो अनुपात में तेरह यूनिट, लेकिन रियल में हो गया है छब्बीस रुपया। तो बताइए अनुपात एक का मान बता सकते हैं आप, दो रुपया। अब जब अनुपात एक का मान दो रुपया है तो पेन का क्रय मूल्य ज्ञात करना है। तो बताइए अनुपात एक का मान दो है तो चौदह दूना अट्ठाईस रुपया हो जाएगा, ये हो जाएगा क्रय मूल्य, और ये क्रय मूल्य किसका हो जाएगा, यह क्रय मूल्य हो जाएगा उसी पेन का। अगर आप आपसे इस सवाल में हानि पूछ लेता, देखिए एक का मान दो है तो यहां भी एक का मान दो हो जाएगा, यही तो आंसर हो जाएगा। क्या बात है। आइए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। इस सवाल को समझिएगा। कहता है कि सुलेखा इकाई दहाई सैकड़ा हजार यानी एक हजार चालीस रुपया में छत्तीस किलोग्राम चीनी खरीदती है, ठीक है। और सवाल कहता है वह चीनी को 10 किलोग्राम चीनी के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ प्राप्त लाभ पर बेचती है, तो 5 किलोग्राम चीनी का विक्रय मूल्य क्या है। समझिए दस सौ चालीस रुपया में 36 किलोग्राम चीनी खरीदती है, वह चीनी को 10 किलोग्राम चीनी के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ प्राप्त करती है। इसका मतलब क्या हुआ, देखिए 36 केजी 36 केजी वो खरीदती है दस सौ चालीस रुपया में और 5 किलोग्राम विक्रय मूल्य के बराबर लाभ कमाती है। तो 36 में से आप क्या करिए, 5 केजी घटाइए, यानी कि यानी कि 36 में से यहां हमारा कितना है 10 किलोग्राम, 10 किलोग्राम बराबर लाभ कमाती है, तो इसमें से 10 माइनस कर देंगे 26 केजी, यानी खरीद के लाती है 36 केजी, 36 केजी दस सौ चालीस रुपया में, लेकिन दस सौ चालीस में सिर्फ 26 केजी बेचेगी, तभी तो उसको लाभ हो जाएगा। खरीद के दस सौ चालीस में लाया 36 केजी, लेकिन दस सौ चालीस में बेचेगा 26 केजी, तो 10 केजी के बराबर, 10 केजी के विक्रय मूल्य के बराबर क्या हो जाएगा, लाभ हो जाएगा। तो जब भी यहां कह रहा है लाभ, तो 36 में से क्रय मूल्य में से उतना घटा देना है। तो 26 केजी को बेचेगा दस सौ चालीस में, दस सौ चालीस लगाया था, दस सौ चालीस वापस आ गया, लेकिन 36 केजी खरीद के लाया था, बेचा छब्बीस केजी और दस सौ चालीस रुपया वापस ले लिया, तो 10 केजी के लाभ हो गया उसको। आपको पूछा है कि जरा बताइए 5 किलोग्राम चीनी का विक्रय मूल्य, तो पहले यह समझ लीजिए कि खरीद के लाया था यह क्रय मूल्य है, और बेच कैसे रहा है ऐसे 26 केजी दस सौ चालीस में, तो एक केजी कितना में बेचेगा, तो एक केजी दस सौ चालीस बटा छब्बीस में, क्योंकि 26 केजी बिकता है दस सौ चालीस रुपया में, एक केजी बिकेगा दस सौ चालीस बटा छब्बीस में, लेकिन अगर मुझे पांच केजी का मान जानना है तो सिर्फ हम पांच से गुना करेंगे। तेरह दूना छब्बीस, तेरह अट्ठे एक सौ चार, अस्सी बार में, दो से कटा चालीस बार में, तो चालीस पचे दो सौ रुपया हो गया, यानी दो सौ रुपया पांच केजी का मूल्य हो गया, ऑप्शन सी हो गया दोस्तों। मुझे उम्मीद है कि बहुत अच्छा से आपको यह बात समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। देखिए सवाल है कि रजनी ने बाईस हजार पांच सौ रुपया में एक एलईडी टीवी सेट खरीदा, उसने इसके परिवहन पर आठ सौ रुपए और इसको लगवाने पर एक हजार रुपए व्यय किए। बीस प्रतिशत का समग्र लाभ अर्जित करने के लिए इसको किस कीमत पर बेचना होगा? अब बताइए, बाईस हजार पांच सौ रुपया में एक एलईडी टीवी सेट खरीदा, उसने उसके परिवहन पर आठ सौ रुपया और उसके लगवाने पर एक हजार रुपया खर्च किया, तो बाईस हजार है एक हजार, तेईस हजार पांच सौ, तेईस हजार पांच सौ में आठ सौ जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, आठ पांच तेरह, यानी तेईस हजार ये हो गया और आठ पांच तेरह सौ ये, यानी कि एक हजार तीन सौ और, यानी चौबीस हजार तीन सौ। तो आपको हो गया ये चौबीस हजार तीन सौ, बाईस एक तेईस एक चौबीस, चौबीस हजार तीन सौ रुपया यह हो गया उस वस्तु का लागत मूल्य, यानी उस वस्तु का क्रय मूल्य। अब सवाल कहता है इसको लगवाने, हाँ अब कहता है कि 20 प्रतिशत समग्र लाभ अर्जित करने के लिए उसे इसको किस कीमत पर बेचना होगा। कितना लाभ कमाना चाहता है, 20 प्रतिशत, 20 प्रतिशत लाभ कमाना चाहता है। लागत मूल्य एक प्रकार का क्रय मूल्य होता है, तो 100 प्रतिशत का मान हो गया चौबीस हजार तीन सौ। आप चाहते हैं कि 20 परसेंट लाभ हो तो आप 120 परसेंट पर बेच दीजिए उसको, तो चौबीस हजार तीन सौ में आप भाग लगा देंगे कितना से, 100 से, और गुना कितना से करेंगे, 120 से, क्योंकि 120 परसेंट का मान जानना है। दो जीरो से दो जीरो कट गया, लास्ट में तो जीरो होगा ही, और उसके बाद तीन दूना छह, तो लास्ट में छह वाला यानी उनतीस हजार एक सौ साठ, ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों। लास्ट में जीरो होगा, बाकी आप गुना करके देख सकते हो। ये जीरो हो गया, जीरो तो होगा ही। चलिए बारह तेईस छत्तीस के छह हासिल तीन, बारह चौके अड़तालीस, अड़तालीस और तीन इक्यावन के एक हासिल पांच, अब बारह दूना चौबीस और पांच उनतीस, उनतीस हजार एक सौ साठ रुपया ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। आइए देखिए पंद्रह नंबर सवाल दोस्तों, राधा जो है दस हजार रुपए में कंप्यूटर टेबल, पांच हजार रुपए में सेंटर टेबल खरीदती है। वह कंप्यूटर टेबल को आठ प्रतिशत लाभ पर बेचती है। पूरे लेन देन पर दस परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए उसे सेंटर टेबल को कितने प्रतिशत लाभ पर बेचना चाहिए? यही बात ना, सेंटर टेबल को कितने प्रतिशत लाभ पर बेचना चाहिए? मान लेते हैं सेंटर टेबल को एक परसेंट लाभ पर बेचना चाहिए, तो पहली बात तो है दस हजार, तो पहली बात है अगर दस हजार, तो दस हजार में कंप्यूटर टेबल खरीदा गया था। मैं इसको थोड़ा सा नीचे लिखता हूं, चलो दस हजार, दस हजार का आठ प्रतिशत लाभ होता है पहले, प्लस फिर है पांच हजार सेंटर टेबल, तो पांच हजार का सेंटर टेबल है, इस पर मान लेते हैं कि एक्स परसेंट लाभ होगा, तब जाके टोटल लाभ हो जाएगा पूरे राशि का दस परसेंट। तो पूरा राशि दस हजार और पांच हजार पंद्रह हजार, यानी पंद्रह हजार का दस प्रतिशत। कहा है कि बताइए सेंटर टेबल को किस, कितना प्रतिशत लाभ पर बेचा जाए कि पूरी राशि का दस परसेंट लाभ आ जाए। आइए प्रतिशत से दो जीरो काट सकते हैं, प्रतिशत से दो जीरो काट दिए, प्रतिशत से दो जीरो काट दिए, ये हमारा हो गया कितना आठ सौ, प्लस ये कितना हो गया पचास एक्स बराबर कितना हो गया जी पंद्रह सौ, पंद्रह सौ। अब ये देखिए आठ सौ जाके घट जाएगा तो पचास एक्स बराबर कितना हो जाएगा सात सौ, पंद्रह सौ में से आठ सौ घटेगा सात सौ, जीरो से जीरो तो पांच से कटा चौदह बार में, यानी एक्स का मान कितना चौदह। सेंटर टेबल को चौदह प्रतिशत लाभ पर बेचना होगा। सेंटर टेबल को किस, कितना प्रतिशत लाभ पर, चौदह प्रतिशत लाभ पर बेचना होगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। सवाल है कि एक दुकानदार किसी वस्तु को अंकित मूल्य के चार बट्टा पचवें भाग पर बेचता है और उसे तीन पूर्णांक एक बट्टा तीन प्रतिशत की हानि होती है। यदि वह वस्तु को अंकित मूल्य पर बेचता तो प्रतिशत लाभ ज्ञात करे। अंकित मूल्य पर बेचता तो प्रतिशत लाभ ज्ञात करे। एक दुकानदार किसी वस्तु के अंकित मूल्य के चार बट्टा पांचवें भाग पर बेचता है तो उसे तीन पूर्णांक एक बट्टा तीन प्रतिशत की हानि होती है। हानि हो जाती है कितना के, इतना के, तीन तिहाई नौ एक दस, दस बट्टा तीन, प्रतिशत का मतलब हुआ बट्टा में सौ, जीरो से जीरो कट गया। तो दोस्तों इसको हम क्या बोल सकते हैं, एक बट्टा तीस बोल सकते हैं। हानि हुआ है एक बट्टा तीस भाग की क्या हो गया है, हानि हो गया है। यदि वह वस्तु को अंकित मूल्य पर बेचता तो प्रतिशत लाभ ज्ञात करे। एक काम करिए, जैसे एक दुकानदार किसी वस्तु को अंकित मूल्य से चार बट्टा पांचवें भाग पर बेचता है, तो चार बट्टा पांचवें भाग पर बेचता है अंकित मूल्य से, तो अंकित मूल्य क्या मान सकते हैं, एमआरपी, एमआरपी क्या मान सकते हैं आप, एमआरपी सौ मान सकते हैं। आपको मन करे तो एमआरपी दो सौ मान लीजिए, तीन सौ मान लीजिए, चार सौ मान लीजिए। चार बट्टा पांचवें भाग पर बेचेगा ये भी पता चल जाएगा। तब कहता है उसे इतना प्रतिशत की हानि होती है। ये तीन तिहाई नौ एक दस, दस बट्टा तीन प्रतिशत का मतलब बट्टा में सौ, जीरो से जीरो, एक बट्टा तीस। अगर हानि है, होल वैल्यू में अगर निकालना चाहूं तो उनतीस बट्टा तीस लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। अब उनतीस बट्टा तीस हमने लिख दिया क्या, उसकी हानि। अब देखिए अगर हम चाहें तो ये सौ भी मान सकते हैं, हम तीन सौ भी मान सकते हैं और सवाल को हम बना सकते हैं, चाहे जितना मानना है। सौ रुपया मान लिया, इसको सौ मान लिया अंकित मूल्य। पहले बोला कि चार बट्टा पांचवें भाग पर बेचता है तो एसपी कितना हुआ? एक सौ का चार बट्टा पचमा भाग, पांच से कटा बीस बार में बीस चौके अस्सी हुआ। तो कहता है कि हानि हो गया। क्रय मूल्य क्या रहा होगा बताइए? अस्सी रुपया में जब आप बेचे, हानि इतना क्यों हो गया, हानि इतना क्यों हो गया? तो क्रय मूल्य निकालने के लिए आपको याद होगा कि विक्रय मूल्य में उल्टा गुना होल वैल्यू का, उल्टा गुना का मतलब हुआ कि तीस ऊपर और उनतीस नीचे, तब हो गया ये क्रय मूल्य। ये हो गया सीधा आठ तिरी चौबीस सौ, आठ तिरी चौबीस सौ, चौबीस सौ बटा उनतीस लिख सकते हैं, ये क्रय मूल्य हो गया। दोस्तों सवाल ये कहता है यदि वह वस्तु को अंकित मूल्य पर बेचता, अंकित मूल्य पर बेचेगा तो नया एसपी क्या होगा, एसपी टू क्या होगा बताइए। तो अंकित मूल्य पर बेचेगा तो बेचेगा सौ रुपया में, अब खरीदे हुए हैं इतना में, अब बेचिएगा सौ में, तो लाभ होगा कि हानि, लाभ होगा कि हानि, जरा सोचिए। ये अस्सी गुना तीस बटा उनतीस है, तो आपसे लास्ट में पूछा तो प्रतिशत लाभ, लाभ हो रहा है, तो लाभ निकालने के लिए आपको क्या करना है कि आप बेच रहे हैं एक सौ में और जबकि खरीदा हुआ है चौबीस सौ बटा उनतीस में, तो उनतीस सौ में से चौबीस सौ गया तो पांच सौ, पांच सौ बटा उनतीस का लाभ। आपको प्रतिशत लाभ बताना है। प्रतिशत लाभ बताने के लिए ये पांच सौ बटा उनतीस इतना का लाभ कितना पर, तो क्रय मूल्य पर लिखिएगा चौबीस सौ बटा उनतीस, क्रय मूल्य हो गया आपका चौबीस सौ बटा उनतीस, प्रतिशत के लिए सौ प्रतिशत से गुना। अब बताइए उनतीस से उनतीस कटा, दो जीरो से दो जीरो कटा, अब हो गया पांच सौ, ऊपर में हो गया पांच सौ, बट्टा में हो गया कितना चौबीस, तो पांच सौ बट्टा चौबीस आप भाग लगाइएगा, चौबीस से भाग दे देंगे तो ये बीस पॉइंट तिरासी के लगभग हो जाएगा दोस्तों। तो इसमें निकटतम पूर्णांक कहा है तो ये हो जाएगा आपका आंसर इक्कीस, यानी बीस पॉइंट तिरासी लगभग इक्कीस परसेंट, तो ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा इस सवाल का। आइए जरा ध्यान दीजिएगा अगले सवाल पर। आइए देखते हैं सत्रह नंबर सवाल को। सत्रह नंबर सवाल कहता है एक वस्तु का क्रय मूल्य बारह सौ रुपया है, ऐसी चार वस्तुएं खरीदने पर ग्राहक को एक वस्तु निःशुल्क मिलती है। यदि प्रत्येक वस्तु का विक्रय मूल्य अठारह सौ रुपया है तो चार वस्तुओं को बेचने पर दुकानदार द्वारा अर्जित शुद्ध प्रतिशत लाभ ज्ञात कीजिए। दोस्तों अगर इस सवाल को सही से आप नहीं समझेंगे तो ये सवाल आप गलत बनाएंगे, हो सकता है ये आपसे बनेगा ही नहीं, कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा। सवाल को समझिए, एक वस्तु का क्रय मूल्य बारह सौ रुपया है, कोई दुकानदार सामान खरीद के लाता है तभी फिर बेचता है, और बाद में विक्रय मूल्य अठारह सौ है, यानी दुकानदार बेचता है अठारह सौ रुपए और खरीद के लाया है बारह सौ रुपए। अच्छा दुकानदार फ्री वस्तु किसे देगा? ग्राहक को। तो ग्राहक को फ्री मिलेगा। ऐसी चार वस्तुएँ खरीदने पर ग्राहक को एक वस्तु निःशुल्क मिलेगा। इसका मतलब ग्राहक ले जाएगा पाँच वस्तु, ग्राहक ले जाएगा पाँच वस्तु, लेकिन चारे वस्तु का पैसा देगा, पैसा देगा चार वस्तु का और एक वस्तु वो प्लस में फ्री ले जाएगा। एक वस्तु क्या करेगा? फ्री में ले जाएगा। तो दोस्तों ध्यान देना, लेकिन दुकानदार के पास तो पाँचों वस्तु होना चाहिए, तभी तो वो चार वस्तु देगा और एक वस्तु फ्री में दे देगा। चार वस्तु पैसा से, एक वस्तु फ्री में। तो दुकानदार के पास चाहिए पाँच वस्तु और कहता है एक वस्तु का क्रय मूल्य है बारह सौ। तो दुकानदार का जो सीपी होगा, दुकानदार जो खरीद के लाया होगा, पाँच वस्तु खरीद के लाया होगा बारह सौ रुपए में, तो बारह पच्चीस साठ, छह हजार रुपया में खरीद के लाया। लेकिन वह दुकानदार बेचता है तो बेचता है अठारह सौ रुपए वस्तु, अठारह सौ रुपए वस्तु बेचेगा तो अठारह सौ रुपए बेचेगा, लेकिन वो पाँचों का पैसा नहीं लेगा। कहा कि चार गो हम आपको देंगे ना, चार गो खरीदिएगा ना हमसे, आपके हाथ हम चार गो बेचेंगे, तो चार गो अगर आप खरीदते हैं तो हम एक वस्तु फ्री में दे देंगे। यानी पाँचों वस्तु उसका चला जाएगा, लेकिन पैसा तो चारे वस्तु पर आएगा, लेकिन एक वस्तु पर उसने अठारह सौ दाम रखा है तो अठारह चौके बहत्तर सौ रुपया हुआ टोटल बेच लेगा, बहत्तर सौ का बेच लेगा। दोस्तों ये चार वस्तु के बदले जाएगा पाँच वस्तु उसका, एक वस्तु वो फ्री में दे देगा, तो पाँचों वस्तु चला गया, पाँचों वस्तु खरीद के लाया वो छह हजार में, जबकि पाँचों वस्तु चला जाएगा बहत्तर सौ में, चारे वस्तु का पैसा लेगा एक वस्तु फ्री में। तो बहत्तर सौ में बेचा, दुकानदार खरीद के लाया था छह हजार में, तो बारह सौ रुपया क्या हो गया यहाँ पर, बारह सौ रुपया यहाँ पर लाभ हो गया जी। तो लाभ हो गया बारह सौ का। अब हम निकाल देंगे प्रतिशत लाभ। प्रतिशत लाभ निकालने के लिए आप क्या करोगे, तो लाभ है बारह सौ का, बट्टा में आप लिखोगे सीपी यानी छह हजार, छह हजार प्रतिशत के लिए सौ प्रतिशत से गुना। अब दो जीरो से दो जीरो खत्म, बारह पच्चीस साठ, पांच से कटा बीस बार में, तो बीस प्रतिशत का लाभ होगा इस व्यापार में। आपका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए, मुझे उम्मीद है कि बहुत अच्छा से समझ में आया। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। सवाल है अठारह नंबर, सत्रह नंबर सवाल में एरर था, इसलिए हम सीधे अठारह पर आ गए। यदि पचहत्तर वस्तु का विक्रय मूल्य साठ वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत ज्ञात करें। पचहत्तर वस्तु का विक्रय मूल्य कहता है, पचहत्तर वस्तु का विक्रय मूल्य, पचहत्तर वस्तु का विक्रय मूल्य जो है साठ वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर है, साठ वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर है। तो आपसे कहता है तो लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत ज्ञात करें। देखिए पचहत्तर वस्तु का विक्रय मूल्य साठ वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर है, इसका मतलब हुआ कि जितना रुपया में पचहत्तर वस्तु बेचे हैं उतना रुपया में साठे वस्तु खरीदे हैं। हानि हो गया जी, हानि हो गया। जितना पैसा में आप साठ गो खरीदा उतना पैसा में आप पचहत्तर गो बेच दिए, तो पंद्रह गो वस्तु तो घर से लग गया, यानी घर से घटा है पंद्रह वस्तु का, तो ये पंद्रह वस्तु का हानि हुआ। एसपी पर लिखना है बट्टा पचहत्तर, भाव का केस है इसीलिए प्रतिशत के लिए सौ प्रतिशत से गुना, भाव के केस में प्रतिशत लाभ हानि हमेशा एसपी पर निकालते हैं। तो देखिए पंद्रह पचे पचहत्तर, पांच से कटा बीस बार में, आप इसको बोल सकते हैं बीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत क्या बोल सकते हैं, हानि। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या कहता है? अगला सवाल है, एक वस्तु को उसके क्रय मूल्य से चार बट्टा तीन गुने मूल्य पर बेचा गया, लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। चार बट्टा तीन गुने मूल्य पर बेचा गया, वस्तु के क्रय मूल्य से चार बट्टा तीन गुने मूल्य पर बेचा गया, चार बट्टा तीन पर बेचा गया, वस्तु के क्रय मूल्य से बेचा गया। देखिए विक्रय मूल्य है, क्रय मूल्य है, चार बट्टा तीन को आप चार अनुपात तीन लिख सकते हैं। चार बट्टा तीन पर बेचा गया, ये सीपी था, यानी तीन रुपया का सामान बिक गया है चार में। तो आप ही बताइए इसमें क्या होगा, लाभ होगा क्या होगा? खरीदे तीन में बेचे चार में, लाभ एक का कितना पर, तीन पर। ये अमाउंट का केस है, प्रतिशत के लिए सौ से गुना, तैतीस पूर्णांक एक बट्टा तीन प्रतिशत हमारा आंसर हो जाएगा। तैतीस पूर्णांक एक बट्टा तीन प्रतिशत ऑप्शन ए आंसर। दोस्तों जरा देखिए अगला सवाल क्या कहता है। अगला सवाल यह है कि यह तीस वस्तु का क्रय मूल्य एक्स वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है, यदि लाभ पच्चीस प्रतिशत है तो एक्स का मान ज्ञात करें। देखिए तीस वस्तु का क्रय मूल्य एक्स वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है, जैसे हम लोग लिखते थे ना वस्तु वाला केस में तीस वस्तु का क्रय मूल्य, यहां लिखते थे तीस वस्तु, ऐसा लिखते थे तीस वस्तु का क्रय मूल्य कितने वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो एक्स वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर अभी आ गया। उस समय से यहां रहता था पंद्रह बीस पच्चीस कुछ भी रहता था, और प्रतिशत लाभ हम लोग निकालते थे। अभी प्रतिशत लाभ पच्चीस परसेंट दे दिया है। अब एक बात बताइए, विक्रय मूल्य ज्यादा होगा तो इसमें हानि हो जाएगा क्योंकि वस्तु का केस है।
तो ये ज्यादा नहीं, ये कम है, तो कितना कम है तो वही लाभ हानि हो जाएगा। तो क्रय मूल्य है आपका तीस, जिस पैसा में हम खरीद के लाए होंगे तीस वस्तु, उस पैसा में बेचे एक्स वस्तु, तो तीस माइनस एक्स कर देंगे तो हमें हो जाएगा कितना का लाभ, ये पता चल गया। इतना का लाभ तो एसपी पर निकालना है, वस्तु का केस है तो, और प्रतिशत के लिए सौ प्रतिशत से गुना, सौ से गुना तो ये प्रतिशत में हो गया, सौ प्रतिशत से हम गुना कर देते हैं तो ये प्रतिशत में हो गया, जबकि पच्चीस प्रतिशत है, तो अब प्रतिशत से प्रतिशत कट गया, सौ गया तो एक बट्टा चार। अब ये तीस माइनस एक्स बट्टा एक्स बराबर एक बट्टा चार। दोस्तों चार से गुना हो गया और इधर हो गया तो एगो एक्स हो गया, तीस चौका एक सौ बीस हो गया, माइनस फोर एक्स हो गया, चार एक पाँच एक्स, पाँच एक्स से काटेंगे एक सौ बीस को तो पाँच से कट जाएगा चौबीस बार में, यानी चौबीस गो विक्रय मूल्य के बराबर है, चौबीस वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है, ऑप्शन ए हो जाएगा। अब चाहे तो आप इसको चेक कर सकते हैं। सोचिए तीस वस्तु खरीदे, एक्स का मान आया चौबीस वस्तु, तो जितना पैसा में आपने खरीद के लाया होगा, सोचो जितना पैसा में आप तीस वस्तु खरीद के लाए उतना पैसा में आप चौबीस गो बेचे, तो चौबीसे गो बेचे, छह गो तो बचा लिए ना जी, तो छह वस्तु का आप लाभ कमा लिए। कितना वस्तु बेचकर, चौबीस वस्तु बेचकर, प्रतिशत के लिए सौ प्रतिशत से गुना, छह चके चौबीस, चार से कटा पच्चीस बार में, अब पच्चीस प्रतिशत का क्या हो गया, पच्चीस प्रतिशत का लाभ हो गया। यही तो बोला था कि पच्चीस प्रतिशत का लाभ होगा। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। सवाल है, यदि कोई व्यक्ति अस्सी प्रतिशत खिलौना को उसके मूल्य पर बेचता है तो जिस जिस पर उसने सभी खिलौने खरीदे थे तो लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। उसी मूल्य पर बेचेगा जिस मूल्य पर पूरे को खरीदा था। पूरे को खरीदा था कितना, तो देखिए अगर मान लीजिए वो सौ खिलौना खरीदा था, अगर वो सौ खिलौना खरीदा था, जरा दिमाग लगाना, अगर सौ खिलौना खरीदा था तो बेचा है अस्सी प्रतिशत खिलौना, यानी कि अस्सी खिलौना बेचा है, अस्सी प्रतिशत खिलौना यानी कि सौ खिलौना। दोस्तों कहता है कि अस्सी प्रतिशत खिलौना को उस मूल्य पर बेचता है जिस पर उसने सभी खिलौना खरीदे थे। जितना रुपया में सभी खिलौना खरीदा था उतना रुपया में अस्सी प्रतिशत खिलौना बेचा, तो रुपया तो उसका वापस आ गया, लेकिन सौ खरीदा बेचा अस्सी गो, तो लाभ कमा लिया बीस खिलौना का, खिलौना बचा लिया वो बीस गो। ठीक है, तो अब बताइए, अब बताइए मूल्य तो बराबर ही था दोनों का, तो लाभ कमा लिया है कितने खिलौना का, लाभ कमा लिया है बीस खिलौना का। अब बीस खिलौना का लाभ कमा लिया तो आपको निकालना है कि प्रतिशत लाभ। तो भैया जी प्रतिशत लाभ जो होगा आप लिखेंगे ऊपर में लाभ 20 खिलौना का बट्टा में एसपी, जितना खिलौना बेचा 80 प्रतिशत के लिए 100 प्रतिशत से गुना, 20 चौके 80, चार से कटा 25 बार में, यानी हम कह सकते हैं कि 25 प्रतिशत हो गया जी। 25 प्रतिशत आपका आंसर ऑप्शन सी। बहुत बढ़िया। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अभी थोड़ा देर पहले इस क्वेश्चन से पहले एक क्वेश्चन पढ़े थे, 30 वस्तु का क्रय मूल्य 24 वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो यदि लाभ x प्रतिशत है तो x का मान लीजिए। 30 वस्तु का क्रय मूल्य आप खरीदते हैं जितना पैसा में 30 वस्तु, उतना पैसा में बेचते हैं आप 24 वस्तु। कितना वस्तु बेचते हैं? 24 वस्तु बेचते हैं। तो आप बताइए क्या हुआ, आपको लाभ हुआ कि हानि? खरीदे 30 गो बेचे 24 गो, तो 6 गो बचा लिए, 6 गो का लाभ हुआ। 6 गो का लाभ किस पर लिखेंगे? 24 पर। प्रतिशत के लिए क्या करेंगे? 100 प्रतिशत से गुना, ये हमारा लाभ हो गया, लाभ प्रतिशत हो गया। छह चौके चौबीस, चार से कटा पच्चीस बार में, तो आंसर आ गया जी पच्चीस परसेंट, आंसर आ गया पच्चीस परसेंट। आगे बढ़े, देखिए अगला सवाल देखिए जी, बढ़िया सवाल। बिरानवे किलोग्राम गेहूं बेचने से किसी व्यक्ति को इसको 12 किलोग्राम के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ प्राप्त होता है, उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। ऐसा जब भी हो कि इतना बेचने से इतना के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है या हानि होता है, तो सवाल को बनाने का तरीका सुन लीजिए। जितना वस्तु को बेचा जाएगा, सुनो, जितना का लाभ होगा उसको लिखना है ऊपर, जितना का लाभ हानि रहेगा उसको ऊपर, और जितना बेचा जाए उसको नीचे लिखना है। और याद रहे, अगर 12 किलोग्राम यहां विक्रय मूल्य के बराबर लाभ हुआ, लाभ हुआ है तो नीचा घटाइएगा, हानि होगा तब नीचा जोड़िएगा, उल्टा काम करिएगा, उल्टा काम। प्रतिशत के लिए 100 प्रतिशत से गुना। अब आपका हो गया ये देखिए 12 और नीचे कितना हो गया जी 12, तो नीचा हो गया 80। अब प्रतिशत के लिए 100 प्रतिशत से गुना है, जीरो से जीरो, चार से दो बार में, चार से तीन बार में, दो से काटा पांच बार में, पांच तीन पंद्रह प्रतिशत, पांच तीन पंद्रह प्रतिशत, और पंद्रह प्रतिशत है ऑप्शन सी में। तो पंद्रह प्रतिशत का लाभ हुआ इस व्यापार में। जितना का लाभ हानि उसको ऊपर, बेचे गए वस्तु को नीचे, अगर लाभ हुआ है तो नीचा घटाएंगे, हानि होता तो नीचा जोड़ते, उल्टा काम करते, और प्रतिशत के लिए सौ प्रतिशत से गुना। यही टेक्निक लगाइएगा। अब देखिए इस सवाल में भी सवाल है, पंद्रह वस्तु का क्रय मूल्य बारह वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है, लाभ प्रतिशत। ये अलग सवाल है। पंद्रह वस्तु का क्रय मूल्य, जितना पैसा में आपने पंद्रह वस्तु खरीदा उतना पैसा में आपने बारह वस्तु बेचा, बारह वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है। जितना पैसा में पंद्रह वस्तु खरीदे उतना पैसा में बारह वस्तु बेचे, तो तीन वस्तु के लाभ कमा लिए, तीन वस्तु का लाभ हो गया जी, तो प्रतिशत लाभ तो एसपी पर निकलेगा, क्योंकि भाव का केस है, वस्तु का केस है जी। तीन चौके बारह, चार से कटा पच्चीस बार में, तो पच्चीस प्रतिशत का हम कहेंगे यहाँ पर लाभ हुआ। पच्चीस प्रतिशत का क्या हुआ? लाभ हुआ। खरीद के लाइएगा पंद्रह गो, जितना पैसा में उतना पैसा में बारह गो ही बेचिएगा, तीन गो वस्तु बच न गया, तीन गो का लाभ हुआ। आइए दोस्तों देखते हैं पच्चीस नंबर सवाल। सात सौ बीस रुपए में अठारह गेंद बेचने पर छह गेंद के क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है। एक गेंद का क्रय मूल्य ज्ञात करिए। ये क्या बोला कि छह गेंद के क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है। देखिए क्या है, सात सौ बीस रुपया में अठारह गेंद बेचने पर, ये अठारह गेंद ना, अठारह गेंद बेच दिया सात सौ बीस रुपया में, ठीक है, तो उसको क्या हो गया कि छह गेंद के क्रय मूल्य के बराबर हानि, तो छह गेंद के क्रय मूल्य के बराबर हानि, इसमें से छह घटाइए, छह गेंद के क्रय मूल्य के बराबर हानि कहा, तो अठारह में से छह घटाइएगा तब बारह, यानी आप इसको ऐसे कह सकते हैं कि बारह गेंद खरीदा होगा सात सौ बीस रुपया में, रुपया बराबर कर दीजिए, सात सौ बीस में बेचा, सात सौ बीस में खरीदा, लेकिन छह गेंद के बराबर हानि हो गया, छह गेंद के क्रय मूल्य के बराबर हानि, इसका मतलब अठारह में से छह बारह, अठारह में से छह गया बारह, यानी बारह गेंद जो है खरीदा, बारह गेंद खरीदा सात सौ बीस में, जबकि सात सौ बीस में अठारह गेंद बेच दिए, अठारह गेंद बेच दिया, एसपी हो गया जी। सात सौ बीस में बारह गेंद खरीद के लाए आप, आप बेचे हैं अठारह गेंद सात सौ बीस में, तो छह गेंद के हानि ना हो गया। तो अब निकालना है आपको क्या, आपसे कहा एक गेंद का क्रय मूल्य बताइए, तब बारह गेंद का क्रय मूल्य सात सौ बीस रुपया, एक गेंद का क्रय मूल्य कितना, तो एक गेंद का क्रय मूल्य सात सौ बीस बट्टा बारह, बारह छह के बहत्तर, साठ रुपया हो जाएगा। ये हो जाएगा आपका आंसर, है ना। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल देखिए। सवाल क्या कहता है, सवाल है एक दुकानदार छह वस्तु बेचकर एक वस्तु के बिक्री मूल्य के बराबर लाभ कमाता है, उसका लाभ प्रतिशत। एक वस्तु के बिक्री मूल्य के बराबर लाभ कमाता है, तो एक वस्तु का लाभ हुआ, जितना वस्तु का लाभ हानि हो उसको ऊपर, बेचे गए वस्तु को नीचे, और लाभ हुआ है तो नीचे उसको घटाना है, प्रतिशत के लिए सौ प्रतिशत से गुना। अब एक बट्टा पांच इसमें गुना करेंगे सौ से, तो पांच से कटेगा बीस बार में, हमारा आंसर हो गया बीस परसेंट, ऑप्शन ए। रुक जाइए और देख लीजिए, सत्ताईस नंबर सवाल, सत्ताईस नंबर सवाल क्या है, किसी पुस्तक की बारह प्रतियों को अठारह सौ रुपये में बेचने से तीन प्रतियों के लागत मूल्य के बराबर लाभ हुआ, तब पुस्तक की एक प्रति लागत मूल्य कितना है। अब देखिए इसमें क्या है, ऐसे में किसी पुस्तक के बारह प्रतियों को अठारह सौ में बेचने पर बारह प्रति को कितना में बेचा, अठारह सौ में बेचा, अठारह सौ रुपया में बेचा। तो अब फिर क्या होगा कि खरीदा भी वो अठारह सौ में, ऐसा लिखना है, लेकिन वस्तु क्या हो जाएगा, बारह वस्तु, बारह पुस्तक अठारह सौ रुपये में बेचा, फिर अठारह सौ रुपया में खरीदा होगा, तो खरीदा होगा कितना में, चूंकि यहां पर तीन प्रति के लागत मूल्य के बराबर लाभ हुआ, तीन गो के तीन प्रति के क्रय मूल्य के बराबर लागत मूल्य के बराबर लाभ हुआ, तो बारह आ तीन खरीद ले रहा होगा पंद्रह गो, यानी पंद्रह प्रति खरीद ले रहा होगा, पंद्रह गो बुक का प्रति खरीदा होगा, अब बेचा है मात्र बारह गो प्रति, खरीदा पंद्रह गो अब बेचा बारह गो, कितना में, अठारह सौ में, अठारह सौ में खरीदा पंद्रह गो, अठारह सौ में बेच दिया बारह गो, पक्का। तो अब बारह गो बेच दिया तो तीन गो बचा लिया ना जी, खरीद के लाया पंद्रह गो बेचा बारह गो, तो तीन गो बचा लिया ना, तो तीन गो के हो गया यहां पर क्या लाभ। तो सवाल अब पूछता है एक प्रति का लागत मूल्य, यही क्रय मूल्य, तो एक प्रति का लागत मूल्य जो होगा, एक प्रति का, एक प्रति का लागत मूल्य हो गया पंद्रह से भाग दे दीजिए, अठारह सौ को पंद्रह से भाग दीजिएगा, पंद्रह गुना बारह एक सौ अस्सी होता है, यानी एक सौ बीस रुपया हो गया, एक सौ बीस ऑप्शन ए आंसर हो गया, पक्का। अब चलिए अगला सवाल देखिए, इस क्वेश्चन को देखिए, यदि 20 पुस्तक का लागत मूल्य 25 पुस्तकों के विक्रय मूल्य के बराबर है तो हानि प्रतिशत। जितना पैसा में 20 गो पुस्तक खरीदे उतना पैसा में 25 गो बेच दी तो 5 गो के हानि हो गया। 25 पर विक्रय मूल्य पर लिखेंगे, प्रतिशत के लिए 100 प्रतिशत से गुना, ये वस्तु का केस है इसीलिए 25 चौका 100, पांच चौका 20 percent, option A answer. Next देखिए, नेक्स्ट है आपका, यदि 20 पुस्तक का क्रय मूल्य 18 पुस्तक के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत। 20 गो खरीदे 18 गो बेचे तो दो गो बचा लिए, बट्टा में लिखेंगे 18, प्रतिशत के लिए 100 प्रतिशत से गुना, दो नमा अठारह, एक सौ बट्टा नौ, ग्यारह पूर्णांक एक बट्टा नौ प्रतिशत। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहां से दोस्तों नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन 30 नंबर से अगली वीडियो में हम आपको कराएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, best of luck.